अभी तक हमने अपनी फसलों के अंदर क्या किया था, एक तो सबसे ज़्यादा हमारा फोकस था गेहूं के एक पौधे से ज़्यादा से ज़्यादा टिलरिंग निकले। दूसरा, हमारी फसल के अंदर पीलापन ना हो। अब की बार विशेषकर मौसम की वजह से बहुत से खेतों में पीलापन था, तो उस पीलापन को ख़त्म करने के लिए हमने नाइट्रोजन के ऊपर ज़्यादा फोकस किया। नाइट्रोजन के साथ हमने zinc सल्फेट है, मैग्नीशियम सल्फेट है, फेरस है या मैग्नीज है, इनके ऊपर बहुत ज़्यादा फोकस किया। और साथ ही जिन खेतों के अंदर बहुत ज़्यादा पानी भरता था या जिन खेतों में नेमाटोड की शिकायत थी, जड़महू की शिकायत थी या फिर फंगस की शिकायत थी, तो उन खेतों में हमने सल्फर है या फंजीसाइड है और साथ में इंसेक्टिसाइड इन खातों मिला के नीचे सिंचाई के साथ दिए थे। अब आने वाले टाइम में जब हमारी फसल से बालियां बाहर निकलेगी तो बालियों का एक तो साइज है ना वो ज़्यादा लंबा होना चाहिए। बालियों के अंदर बनने वाले जो दाने हैं ना भैया वो मोटे, बोल्ड और चमकीले होने चाहिए। और साथ ही एक पौधे से जितनी भी बालियां निकलेंगी, अब जितने हमने उस टाइम पर उसमें फुटाव किए थे, जितने टिलर्स निकले थे, वो सभी टिलर्स प्रोडक्टिव टिलर्स के अंदर तब्दील हो जाए और आगे चलकर ओवरऑल हमारा उत्पादन ज़्यादा निकले। उसके लिए अभी हमें कुछ सावधानियां बरतनी है। जैसे कि बहुत से काम ऐसे हैं जो किसान ना समझी में या उनको पता नहीं होता वो करते रहते हैं। जैसे कि नाइट्रोजन है, वो इस अवस्था में भी नाइट्रोजन डालते रहते हैं, जबकि इस टाइम पर डाला हुआ नाइट्रोजन आपके उत्पादन को बढ़ाने की तुलना में कहीं ना कहीं कम करेगा। क्योंकि इस टाइम पर अगर आपकी जो बढ़वार है ना वो कच्ची रह गई तो कच्ची बढ़वार से क्या होगा, आपकी फसल आगे जाके उसके अंदर लॉजिंग प्रॉब्लम आएगी, गिरने की समस्या आएगी। बाकी ओवरऑल बात करेंगे इस वीडियो में भैया, हमारा जो आगे चलकर उत्पादन निकलने वाला है ना वो ज़्यादा से ज़्यादा निकले, उसके लिए हमें आगे चलकर अभी क्या कुछ करना है वो सभी जानकारी आज इस वीडियो के अंदर मिलने वाली। तो नमस्कार, मैं इंद्रपाल यादव और आप देख रहे हैं देश का सबसे विश्वसनीय फार्मिंग यूट्यूब चैनल Desh ki Jaan Hamare kisan. तो प्लीज चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक भी कीजिए और साथ ही वीडियो को दूसरे किसान भाइयों तक शेयर भी कीजिए। तो चलिए भैया अब बात करते हैं, जैसे ही हमारी फसल 60 दिन से पार हो जाए या फिर बहुत से खेतों के अंदर इस टाइम पर 70 दिन से फसल पार हो चुकी है, तो अब वो अवस्था आ चुकी है फसल की जब इसके अंदर से फ्लैग लीफ निकलेगी। फ्लैग लीफ के अंदर इसके अंदर बाली होगी। तो भैया अब इस टाइम पर अपन को दो सावधानी रखनी है। एक तो हमारी फसल के अंदर एकदम ग्रीननेस होनी चाहिए, जितनी स्वस्थ हेल्दी आपकी फ्लैग लीफ होगी, झंडा पत्ती होगी, उतने ही आगे चलकर इसके अंदर से निकलने वाली जो बाली है उसके अंदर भरने वाले जो दाने हैं ना भैया वो ज़्यादा भरेंगे, दानों का साइज है वो मोटा होगा, चमकीला होगा। अब विशेषकर हम बात करेंगे इस वीडियो में, जब हमारी गेहूं की फसल फ्लैग लीफ अवस्था के अंदर पहुंच जाती है, झंडा पत्ता अवस्था में पहुंच जाती है, उस टाइम पर हमें क्या नहीं करना चाहिए और क्या करना चाहिए। सबसे पहले बात करेंगे क्या क्या नहीं करना चाहिए। तो पहला काम जो हमें नहीं करना चाहिए इस अवस्था में, जैसे ही हमारी फसल 55-60 दिन से पार हो जाए तो भैया चाहे आपके खेत में कितने ही खरपतवार हो, खरपतवार नाशी का स्प्रे नहीं करना है। मेरे पास अभी 2-3 दिन पहले एक किसान का फोन आया था, वो बोला भैया मेरे खेत में मंडूसी है वो खत्म हो ही नहीं रही और बहुत ज़्यादा मंडूसी है, मेरे गेहूं की जो फसल है ना वो 65 दिन की हो चुकी है, क्या मैं इस टाइम पर वीडीसाइड का स्प्रे कर सकता हूँ, क्या मैं खरपतवारों को ख़त्म कर सकता हूँ? तो भैया मैंने उसको एक ही बात बोली कि भाई भूल कर भी आप इस टाइम पर वीडीसाइड स्प्रे मत कर देना, आपके खेत में जो मंडूसी है ना उससे इतना नुकसान नहीं होगा जितना आपके खेत में इस टाइम पर खरपतवार नाशी स्प्रे करने से होगा। तो भैया पहला काम आपको ये करना है, आपको बिल्कुल भी खरपतवार नाशी का स्प्रे इस अवस्था में नहीं करना है। दूसरा काम आपको ये करना है कि भैया इस टाइम पर आपको यूरिया अपने खेतों में नहीं डालना है। देखो यूरिया हमने पहली सिंचाई में डाला था, दूसरी सिंचाई में डाला था, मतलब हमने ओवरऑल 50-55 दिन तक यूरिया डाला है। और मैंने आप लोगों से अब की बार डेढ़ गुना तक यूरिया डालने को बोला था, क्योंकि अब की बार गेहूं के अंदर जो पीलापन की प्रॉब्लम थी ना वो दूसरे सालों की तुलना में कहीं ज़्यादा थी। अगर किसी कारण आपने यूरिया की या नाइट्रोजन की पूरी मात्रा अपने खेतों के अंदर अभी तक भी नहीं दी है तो भैया आप नीचे से डालने की बजाय आप ऊपर से दो किलो पर एकड़ के हिसाब से 100 लीटर पानी के अंदर घोल के उसको स्प्रे कर दीजिए, उसके आपको बढ़िया रिजल्ट मिल जाएंगे। बाकी नीचे से आपको नहीं डालना है। अब तीसरी बात करेंगे भैया पीजीआर की, प्लांट ग्रोथ रेगुलेटर। हमारे पास बहुत से कमेंट आते हैं, बहुत से फोन कॉल्स आते हैं, व्हाट्सएप आती है, किसान पूछते हैं कि भाई गेहूं के अंदर हमें पीजीआर का स्प्रे करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, विशेषकर लेहोसिन का। देखिए लेहोसिन का स्प्रे आपको उन्हीं खेतों के अंदर करना है जो लगभग 25 अक्टूबर से और 5 नवंबर के बीच में जिन खेतों के अंदर गेहूं की बिजाई है, और वो खेत जिनके अंदर फसल है ना, आपको ऐसा लग रहा है कि यार इसकी जो ग्रोथ है ना वो कहीं ज़्यादा बढ़ रही है दूसरे खेतों की तुलना में, और आगे चलकर हमें हमारी फसल है ना वो गिरती हुई दिखाई दे रही है, उसके अंदर लॉजिंग प्रॉब्लम आएगी, तो उसमें आप पीजीआर का स्प्रे कर सकते हो। बाकी पीजीआर का स्प्रे सभी खेतों के अंदर अलाउ नहीं है। पीजीआर अगर आपके हड़ की फसल है, आपकी पछेती गेहूं की बुआई की हुई है, उन खेतों के अंदर आप पीजीआर का स्प्रे करोगे तो भैया आपका उत्पादन बढ़ने की तुलना में घट जाएगा। अब बताते हैं टाइम पीजीआर का, विशेषकर लेहोसिन का स्प्रे हमें किस अवस्था में करना है। तो भैया जब ये गांठ बनी थी, ये वाली देखो, ये ऊपर वाली जो सीआरआई स्टेज के बाद और ये पहली वाली गांठ बनती है ना पौधे के अंदर, ये अवस्था आती है लगभग गेहूं की जब 50-55 दिन की अवस्था होती है ना उस टाइम पर। इस अवस्था में इस टाइम के ऊपर पीजीआर का स्प्रे होता है और इस स्प्रे के अंदर आपको लिहोसिन जैसे पीजीआर लेने होते हैं दो एम एल पर एक लीटर पानी के अंदर। दूसरा पीजीआर का स्प्रे करना है हमें जब ये झंडा पत्ती निकल रही होती है ना उस अवस्था के अंदर, बाली निकलने से पहले जब ये गोब की अवस्था होती है, जब इसके अंदर गाभे की अवस्था होती है उस टाइम पर। अब इस पीजीआर की स्प्रे से क्या होगा, तो देखो भैया इसके अंदर जो एक नोड से और दूसरे नोड की जो दूरी है ना, एक गांठ से दूसरे गांठ की जो दूरी है वो पीजीआर का स्प्रे करने से छोटी हो जाएगी। अब बात कर लेते हैं भैया हमें इस टाइम पर जब हमारी फसल 60, 65, 70 दिन से पार हो चुकी है और हमारी गेहूं की फसल के अंदर झंडा पत्ती आ चुकी है, तो अब हमें क्या करना चाहिए। एक एकड़ गेहूं फसल में हमें एक किलो n p k zero बावन चौंतीस लेना है। अब इस जीरो बावन चौंतीस के अंदर बावन परसेंट फॉस्फोरस की पूर्ति हमारी फसल को हो जाएगी, साथ ही चौंतीस परसेंट जो इस टाइम पर सबसे ज्यादा आवश्यक पोषक तत्व है पोटास की पूर्ति हो जाएगी। अब पोटास अपना रोल इस टाइम पर निभाएगी भैया। पोटास की वजह से क्या होगा, हमारी फसल में अगर पोटास की पूर्ति होगी ना तो एक तो स्ट्रेस है इस टाइम पर जो सर्दी पड़ रही है, आगे चलकर जो गर्मी होगी और गर्म हवाएं चलेंगी ना, उस स्ट्रेस से हमारी फसल को पोटास बचाएगा। साथ ही जो ये झंडा पत्ती है ना, जो दिन के अंदर भोजन बनाएगा, उस भोजन को ज़्यादा से ज़्यादा बाली तक पहुंचाने का काम भी पोटास करेगा।
ट्रांसपोर्ट सिस्टम का काम पोटास करेगा। इसके अलावा तीसरा पोषक तत्व जिसकी बहुत कम आवश्यकता पड़ती है लेकिन इसका रोल बहुत बड़ा है, वो है भैया boron. अब boron हमें कितना लेना है? अगर आप 100 लीटर पानी अपने एक एकड़ जमीन के अंदर यूज में ले रहे हो तो आपको 100 ग्राम boron लेना है, 120 लीटर पानी ले रहे हो तो 120 ग्राम boron लेना है। जो ये boron पोषक तत्व है ना, इसकी आवश्यकता तो बहुत थोड़ी होती है लेकिन इसका काम बहुत ज़्यादा है। देखो भैया, boron की अगर आपकी फसल के अंदर कमी हो गई तो जो बालियों के अंदर अपन देख रहे होते हैं ना, उनमें जो दाने कम भरते हैं या आगे चलकर उनके अंदर दाने छोटे बड़े हो जाते हैं ऊपर बाली के अंदर, या बहुत सी बालियों में तो खाली दाने रह जाते हैं, वो boron की कमी की वजह से होता है। अगर boron आपने सही समय के ऊपर अपनी फसल के अंदर दे दिया तो आगे चलकर इसके अंदर से जो बाली निकलेगी और बालियों के अंदर जो बूर भराई का टाइम आएगा, इसके अंदर जो बूर भरेगा उस टाइम पर जो पोलिनेशन होगा ना एक बाली से दूसरी बाली के अंदर, उस टाइम पर boron अपनी अहमियत दिखाएगा। अब चौथा काम हमें क्या करना है जिससे हमारी फसल के अंदर उत्पादन बढ़े, तो भैया देखो बहुत से खेतों के अंदर हम देख रहे होते हैं कि जो ये फ्लैग लीफ है, जो ये झंडा पत्ता है ना, ये बीमार होता है, इसके अंदर पीलापन होता है और बहुत से खेतों में येलो रस्ट वाली जो बीमारी है ना, हल्दी वाली जो बीमारी है, वो लगी हुई होती है। तो भैया अगर आपको ऐसा लग रहा है आपकी फसल के अंदर पत्ते पीले हैं इस टाइम पर, तो इस तरह से यूं हाथ से यूं खींचते हो तो हाथ के ऊपर आपको पीलापन दिखाई देता है, हल्दी सा लगा हुआ दिखाई देता है, तो इस अवस्था में आपको अपनी फसल के अंदर दो एम एल पर लीटर पानी के हिसाब से टेबुकोनाजोल का स्प्रे कर देना है। अगर आप जो ये स्प्रे करने जा रहे हो ना, जो मैंने n p k और boron का बताया, इसमें अगर आप दो एम एल पर एक लीटर पानी के अंदर मिला के स्प्रे कर लेते हो, चाहे आपकी फसल अच्छी खड़ी हो, एकदम हरी भरी खड़ी हो, तो भी अगर इसके अंदर आप ये मिला के स्प्रे कर देते हो ना टेबुकोनाजोल का, तो भी आपका जो उत्पादन है वो निश्चित तौर पर बढ़ेगा। हो सकता है आगे चलकर खेतों के अंदर येलो रस्ट या ब्राउन रस्ट की बीमारी आ जाए, तो भैया ये थोड़ा सा खर्चा आप अब इस अवस्था के अंदर कर लीजिए, ये स्प्रे कर दीजिए अपनी फसल के अंदर, फिर देखिए आपके गेहूं की फसल एकदम शानदार होगी और आगे चलकर उसके अंदर जो बालियां निकलेगी वो लंबी निकलेगी, उन बालियों के अंदर दाने हैं वो मोटे लंबे बोल्ड और चमकीले होंगे। हमारी वीडियो में दी गई जानकारी अच्छी लगे वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। चैनल अभी तक अगर आप लोगों ने सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज चैनल सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।